हेलो व्यूअर्स, मैं AstroSIR से सुरेंद्र राय स्वागत करता हूं आपको अपने चैनल में और उम्मीद करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया होंगे। मित्रों, क्या कारण है कि मिथुन राशि पर शनि की ढैया समाप्त हो चुकी है 2022 के एंड में ही, लेकिन अभी तक उनके घाव नहीं भरे? ऐसा क्यों हुआ उनके साथ, क्या वजह है? ये जानने से पहले हमें ये थोड़ा सा जानना जरूरी हो जाता है कि आखिर ये ढैया है क्या, क्योंकि आज से 13-14 साल पहले एक बार वे ढैया से गुजर चुके हैं सभी मिथुन राशि वाले, लेकिन उस समय तो ऐसा नहीं हुआ था जो कि अब की बार हुआ। तो ये ढैया दो तरह से लगती है। एक जन्म राशि से जब चौथे स्थान पर शनि आते हैं तब ढैया लग जाती है, और दूसरा जब जन्म राशि से आठवें स्थान पर शनि चले जाते हैं तो उस समय भी ढैया लग जाती है। ये जो 20, 21, 22 का जो ढैया था वह दो राशियों पर लगा हुआ था, एक मिथुन राशि पर और दूसरा तुला राशि पर। दोनों में सिर्फ यही अंतर था कि तुला राशि पर चौथे स्थान में थे शनि और मिथुन राशि पर ये अष्टम स्थान में थे। हालांकि ऐसा नहीं है कि वो ढैया कम परेशानी देती है, ये ढैया ज़्यादा परेशानी देती देती है, लेकिन दोनों के प्रभाव में जरूर अंतर है, क्योंकि आप भी सोच सकते हैं कि एक ही ग्रह अलग-अलग भाव में एक जैसा फल नहीं दे सकता है, भले ही उसका नाम कुछ भी हो। तो शनि चौथे स्थान से वही फल नहीं दे सकते हैं जो कि आठवें स्थान से देंगे। उस समय जब आपकी ढैया लगी होगी तो चौथे स्थान से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम खड़ा हुए होंगे। चौथा स्थान क्या है? चौथा स्थान मन का है, घर का है, माता का है। घर से संबंधित आपको परेशानी खड़े हुए होंगे, मानसिक स्थिति आपकी सही नहीं रह रही होगी, यानी किसी न किसी तरह से ऐसी समस्या आई होगी जिसमें कि मानसिक रूप से आप डामाडोल हो गए होंगे। माता का भी है, ऐसा भी हो सकता है कि उस समय में आपके माता का स्वास्थ्य खराब रहा हो। वहां से बैठे शनि की एक दृष्टि आपके शत्रु भाव पर भी जाती है। ऐसा भी हो सकता है कि उस समय में आपके पीछे कोई शत्रु पड़ गए होंगे।
किसी से वाद विवाद हो गया हो, मामला कोर्ट कचहरी तक चला गया हो, इस तरह की कुछ घटनाएं आपको जरूर हुई होगी। हाँ, मानसिक परेशानी उस समय भी रही होगी, लेकिन धन से संबंधित किसी भी तरह की आपको उस समय खास चिंता नहीं रही होगी। ये अलग बात है कि इन उलझनों के चलते आप सही ढंग से काम नहीं कर पा रहे हो, जो आपको कार्य व्यवसाय सही ढंग से सुचारू रूप से चलना चाहिए वो नहीं चला हो, ये अलग बात है। लेकिन आर्थिक रूप से कोई खास क्षति आपको देखने को नहीं मिली होगी। लेकिन ये जो 20 21 22 वाली जो ढैया आपकी गुजरी है, ये आपको आर्थिक रूप से अपंग बना दिया है। आपकी रोजी रोजगार छिन गई होगी इस ढैया में। हाँ, ये मैं नहीं कहता कि ये सबके ऊपर लागू होता है, क्योंकि इसी ढैया में, इसी साढ़े साती में बहुत लोग आबाद भी हो जाते हैं। तो ये व्यक्तियों के अपनी अपनी कुंडली के ऊपर भी डिपेंड करता है, कौन कौन से ग्रह के अच्छे योग बने हुए हैं, कौन कौन से ग्रह के बुरे योग बने हुए हैं। लेकिन जो लोग परेशान हैं मैं उनकी बात कर रहा हूं। तो अष्टम भाव पीड़ा का होता है, अष्टम भाव दुख का होता है। इसमें जब शनि आते हैं तो घोर पीड़ा पहुंचाते हैं, घोर संकट देते हैं, जिससे कि आदमी जल्दी निकल नहीं पाता है। लेकिन हाँ, ये अष्टम भाव ट्रांसफॉर्मेशन का भी है। जब इस भाव से शनि निकलते हैं तो व्यक्ति को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर देते हैं, यानी अपनी जिंदगी को बदलना इनकी मजबूरी हो जाती है। कुछ ऐसे हालात ये लाकर खड़ा कर देते हैं शनि। तो मित्रों, यदि आप बहुत ज्यादा परेशान हैं तो थोड़ा सा आपको सब्र रखने की जरूरत है। हाँ, ये मैं मानता हूं कि शनि आपको धन की क्षति किए हैं, आपके कैरियर को बिगाड़े हैं। ऐसा भी हो सकता है कि आपका डिसीजन मेकिंग भी ये खराब कर दिए होंगे, क्योंकि एक दृष्टि इनकी आपके पंचम भाव पर भी जा रही थी। वह संतान का भी भाव होता है, विद्या का भी भाव होता है। जो लोग विद्या के क्षेत्र में होंगे उनकी पढ़ाई की स्थिति अच्छी नहीं रही होगी, किसी किसी को संतान से संबंधित पीड़ा उत्पन्न हुई होगी। लेकिन ज्यादातर ये आपको मानसिक परेशानी में इस तरह से डाले होंगे कि आपको करना क्या है यही आप सोच नहीं पा रहे होंगे, सारे आइडियाज आपके ब्लॉक हो गए होंगे। तो ये शनि यहां से गुजरते हैं आपको ट्रांसफॉर्म करने के लिए, आपको कुछ बदलने के लिए। तो इतना आप मान कर चलिए कि अब आपकी ये मजबूरी है कि आपको ट्रांसफॉर्म होना है, आपको कंफर्ट जोन से बाहर निकलना है। यहां से अब आपकी एक नई जिंदगी की शुरुआत होने वाली है।
अब ऐसा नहीं होता कि जिस दिन ढैया समाप्त हो जाए, साढ़े साती समाप्त हो जाए, उसी दिन से अब आपका बदलाव चालू हो जाए, क्योंकि ये आपको आर्थिक रूप से भी अपंग बना चुके हैं, आपके कैरियर को छीन चुके हैं। तो ऐसी स्थिति में इसमें समय तो लगेगा। अब आपको नए नए आइडिया आने चाहिए, तभी आप कुछ कर पाएंगे। तो हताश और निराश होने से कुछ नहीं होने वाला है। सुधार आप ही को करना है। घाव में जो कांटे चुभे हुए थे वह कांटे आपके निकल चुके हैं। अब घाव को आपको ठीक करना है, घाव को भरना है, और ये आप ही भर सकते हैं, दूसरा कोई नहीं भर सकता है। तो उसके लिए आपको पंचम भाव को एक्टिवेट करना पड़ेगा अगर कुछ उपाय करना है तो। अगर आपको कहीं कोई सफलता नहीं मिल रही, कोई नए नए आइडिया आपके नहीं आ रहे हैं, कहीं से आर्थिक सपोर्ट आपको नहीं मिल रहा है, तो कुछ ऐसा करना है कि आपको आर्थिक सपोर्ट भी मिलना चालू हो जाए, नए आइडिया भी आपके पास आने लगे। तो स्वाभाविक है जब नए आइडियाज आएंगे तो आप कुछ ना कुछ कर ही डालिएगा, इसमें तनिक भी दो मत नहीं है। तो अगर मेरी माने तो आप प्रत्येक दिन कम से कम 108 बार श्रीम मंत्र का जाप करें। श्रीम मंत्र लक्ष्मी जी का मंत्र है। अब ये मत सोचिएगा कि इस मंत्र के करने से मेरे ऊपर लक्ष्मी जी की वर्षा होने लगेगी, इसके लिए मैं ये मंत्र नहीं दे रहा हूं। शुक्र जो लग्जरी के कारक हैं, प्रॉस्पर्टी के कारक हैं, ये लक्ष्मी जी के बहुत करीब हैं। जब भी आप शुक्र के बीज मंत्रों का जाप करें या लक्ष्मी जी की पूजा आराधना करना चालू कर दें, आप देखिएगा कि अंततोगत्वा आपके शुक्र ही अच्छे हो रहे हैं। तो लक्ष्मी जी की पूजा से आपके शुक्र बली होंगे, और जब शुक्र बली होंगे तो आपका पंचम भाव बली होगा, क्योंकि पंचम भाव के स्वामी शुक्र ही हैं। तो यहां से आपको नए नए आइडिया आने चालू हो जाएंगे और ऐसे आइडिया आएंगे जो आपको धन देंगे, यानी डायरेक्ट रूप से हो या इनडायरेक्ट रूप से आपको इस मंत्र से लक्ष्मी की प्राप्ति होगी ही होगी। तो मित्रों, मैंने ये वीडियो आप लोगों के कमेंट्स को देखते हुए बनाया है। आपके कमेंट्स मेरे पिछले वीडियो में जो आपने कमेंट्स किए हैं, मुझे ऐसा लगा कि आप लोग बहुत ज़्यादा पीड़ित हैं और सबके सामने यही प्रश्न था कि मेरे ढैया तो समाप्त हो गई है, लेकिन हम पीड़ा से मुक्त नहीं हो पा रहे हैं। तो ये शनि आपके पीड़ा भाव से निकलकर इतना आपको पीड़ा दे चुके हैं, क्योंकि अष्टम भाव पीड़ा का है, दुख का है, कष्ट का है, यानी जितनी परेशानियां हैं समझ लीजिए कि अष्टम भाव में ही रहते हैं और उसी भाव से शनि बाहर निकले हैं। तो सारी चीज़ आपको दे कर गए हैं। तो थोड़ा सा संभलने में वक्त लगेगा। मैंने जो आपको उपाय बताया है आप उस उपाय को कीजिए, निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। तो मित्रों, यदि मेरे वीडियो का कंटेंट अच्छा लगे तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching. नमस्कार।